प्रदेश में लगातार हो रही भारी बारी से पौंग बांद का बड़ा जलस्तर 14 अगस्त को अलग अलग समय पर छोड़ा जाएगा एक लाग पंद्रह हजार क्यूसिक पानी अलट जारी आरके हिमाचल न्यूज के लिए विने महाजन की रिपोर्ट हिमाचल प्रदेश में लगातार हो रही भारी बारिश के कारण पौंग बांद का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है रविवार को पौंग जील का जलस्तर 1381.58 फीड रिकार्ड किया गया मौसम विबा के अनुमान के अनुसार बढ़ते जलस्तर को देखते हुए बीबी एमबी ने 14 अगस्त को पौंग बांद से पानी चोड़ने की सूचना जारी कर दी है तता इसकी सूचना जिलादीश कांगणा, SDM जौली, SDM पदेपूर, SDM नूरुपर तता अधिशाशी अभेंता, शाहनेर संसारपूर, टैरस को सूचित कर दिया गया है सूचना के अनुसार पौंग बांद से 14 अगस्त को सुबा 8 बजे 25 हजार, 10 बजे 40 हजार, तता 12 बजे 50 हजार की उसिक पानी ट्रवाइन वा स्लिप बे के माध्यम से चोड़ा जाएगा, जिसके लिए पौंग बांद के निचले किशेतरों में सूचना दे दी गई है गौर तलब है कि पौंग बांद में 1410 फीट तक पानी को स्टोर करने की गशमता है, लेकिन 1390 फीट तक पानी पानी को छोड़ना शुरू कर दिया जाता है पौंग जील में लगातार हो रही, भारी बारिशों से पानी का जलस्तर बढ़ता जा रहा है, तथा इसके लिहाज से बीवी एमबी ने पौंग बांद से पानी शोड़ने का निरने लिया है